गर्मियों के मौसम में ठंडे ठंडे और Refreshing Milkshake सभी को बहुत पसंद आते हैं, पर घर में किस तरह से आप फ्रूट्स से बनने वाले मिल्कशेक को थिक और क्रीमी बना सकते हैं, वो आज की वीडियो में हम देखेंगे। तो वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो इसे सब्सक्राइब करके साइड में आने वाले इस बेल आइकन को भी प्रेस करें। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं एप्पल strawberry milkshake से। तो एप्पल strawberry milkshake बनाने के लिए एक ग्राइंडिंग जार में हम डालेंगे दो से तीन एप्पल के स्लाइसेस। एप्पल का छिलका उतार के आपको मिल्कशेक के लिए लेना है। इसके बाद इसमें स्ट्रॉबेरी की जगह मैं यूज़ कर रही हूँ स्ट्रॉबेरी क्रश। अगर आपके पास फ्रेश स्ट्रॉबेरी अवेलेबल है तो आप दो से तीन फ्रेश स्ट्रॉबेरीज ले लें और साथ ही एक टेबलस्पून चीनी का भी ऐड कर लें। इसके बाद इसमें हम डालेंगे एक कप बिल्कुल ठंडा चिल्ड मिल्क यानी दूध और खूब सारा आइस क्यूब। अब इस ग्राइंडिंग जार को हम करेंगे बंद और इसे चर्न करेंगे जब तक ये थिक और फ्रॉथी ना हो जाए। तो लीजिए हमारा एप्पल strawberry milkshake बनकर तैयार है। इसके बाद अब हम बनाएँगे रोज आलमंड मिल्कशेक यानी गुलाब और बादाम का मिल्कशेक, जो कि गर्मियों के लिए दोनों ही चीजें बहुत ठंडी रहती हैं। तो गुलाब के लिए यहाँ मैं यूज कर रही हूँ एक टेबलस्पून सूखी हुई गुलाब की पत्तियाँ। आप इसकी जगह गुलाब का सिरप यानी रोज सिरप या फिर एक टेबलस्पून गुलकंद का भी यूज कर सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे आठ से दस भीगे हुए बादाम। इन बादामों को आप छह से सात घंटे के लिए सोक कर दें और उनका छिलका हटाकर इस ग्राइंडिंग जार में डाल दें। फिर मिठास के लिए इसमें हम डालेंगे एक टेबलस्पून चीनी। अगर आपने रोज सिरप या गुलकंद का यूज किया है तो शुगर आप उस हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। इसके बाद इसमें हम डालेंगे एक कप बिल्कुल बिल्कुल ठंडा दूध और खूब सारा आइस क्यूब। जार को करेंगे बंद और इसे चर्न करेंगे जब तक सारी चीजें अच्छी तरह से पिस ना जाए और हमारा मिल्कशेक थिक ना हो जाए। तो लीजिए तैयार है हमारा बहुत ही ठंडा refreshing rose almond milkshake. अब इसके बाद हम बनाएँगे हेल्दी और delicious banana Nutella milkshake. Banana milkshake बनाने के लिए एक ग्राइंडिंग जार में हम डालेंगे आधा केला। यहाँ आपको पका हुआ केला लेना है और उसे काट कर जार में डाल देना है। इसके बाद हम डालेंगे एक टेबलस्पून न्यूटेला। आप न्यूटेला की जगह यहाँ पर चॉकलेट सिरप का भी यूज कर सकते हैं। अब न्यूटेला मीठा होता है तो इसमें कोई भी चीनी का मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ, पर अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो थोड़ी सी शुगर आप इसमें डाल सकते हैं। फिर से इसमें हम डालेंगे एक कप बिल्कुल बिल्कुल ठंडा दूध, खूब सारा आइस क्यूब और जार को करते हैं बंद और इसे हम चर्न करेंगे जब तक सारी चीजें अच्छे से पिस ना जाएं और हमारा मिल्कशेक थिक और फ्रॉथी ना हो जाए। तो लीजिए तैयार है हमारा refreshing banana Nutella milkshake. इस मिल्कशेक को और टेम्पटिंग बनाने के लिए इसके ऊपर हम थोड़ा सा चॉकलेट सिरप ड्रिजल करके इसे सर्व कर सकते हैं। चलिए अब हम बनाते हैं बच्चों और सभी का फेवरेट oreo milkshake. इसे तो घर में बनाना बहुत ही आसान है। इसे बनाने के लिए ग्राइंडिंग जार में हम डालेंगे एक कप बिल्कुल ठंडा दूध, दो से तीन इसमें हम ओरियो के बिस्किट इस तरह से तोड़कर इसमें डाल देंगे।
मिठास के लिए इसमें हम एक टेबलस्पून चीनी डाल देंगे, खूब सारा आइस क्यूब डालेंगे और जार को बंद करेंगे और अब इस मिल्कशेक को हम थिक और फ्रॉथी होने तक चर्न कर लेंगे। तैयार मिल्कशेक को हम सर्विंग ग्लास में निकालेंगे। इसे और टेम्पटिंग और डिलीशियस बनाने के लिए इसके ऊपर मैं थोड़ी सी व्हिपिंग क्रीम डाल दूँगी और उसके ऊपर एक ओरियो बिस्किट का पीस लगा दूँगी। तो देखने में कितना डिलीशियस लग रहा है oreo milkshake. इसके बाद बारी आती है बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल डिफरेंट मिल्कशेक की, वो है मिक्स fruit milkshake. इसे बनाने के लिए ग्राइंडिंग जार में हम डालेंगे आधा पका हुआ केला इस तरह से काट कर, दो से तीन एप्पल के स्लाइसेस छिले हुए, एक टेबलस्पून या दो से तीन पीसेस पके हुए पपीते के। इसके बाद यहाँ मैं आधा टेबलस्पून स्ट्रॉबेरी क्रश का डाल रही हूँ, पर आप दो से तीन फ्रेश स्ट्रॉबेरीज भी इसमें डाल सकते हैं। और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा टेबलस्पून मैंगो क्रश। अगर मैंगो फ्रेश आपके पास अवेलेबल है तो आप उसका भी इसमें यूज कर सकते हैं। इसमें डालेंगे बिल्कुल ठंडा एक कप दूध, खूब सारा आइस क्यूब और जार को करेंगे बंद और इन सभी चीज़ों को पिसने तक और हमारे मिल्कशेक को थिक और फ्रॉथी होने तक चर्न कर लेंगे। तो लीजिए तैयार है हमारा डिलीशियस और बहुत ही flavourful mix fruit milkshake. तो मिल्क शेक की बात चले और कोल्ड कॉफी ना आए, ऐसा कैसे हो सकता है? तो लास्ट में हम बनाएँगे बिल्कुल delicious cold coffee. Cold coffee बनाने के लिए एक ब्लेंडिंग जार में हम डालेंगे एक कप बिल्कुल ठंडा दूध। कोल्ड कॉफी में दूध जितना ठंडा होगा उतनी ज्यादा ये फ्रॉथी बनती है। एक टेबलस्पून पिसी हुई चीनी और दो टीस्पून इसमें हम इंस्टेंट कॉफी का पाउडर डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे खूब सारा आइस क्यूब और इसे और फ्लेवरफुल बनाने के लिए इसमें हम एक से दो टेबलस्पून वनीला आइसक्रीम के डाल देंगे। अब जार को करेंगे हम बंद और हमारी कोल्ड कॉफ़ी को हम थिक और फ्रॉथी होने तक चर्न कर लेंगे। अब कोल्ड कॉफ़ी को बिल्कुल टेस्टी और डिलीशियस दिखाने के लिए हम जो सर्विंग ग्लास है उसकी रिम पर इस तरह से चॉकलेट सॉस की एक डिज़ाइन बना देंगे और फिर इस तैयार करी हुई खूबसूरत सी सर्विंग ग्लास में हम डाल देंगे हमारी तैयार की हुई कोल्ड कॉफ़ी। तो कितनी टेस्टी और डिलीशियस लग रही है। हमारे सारे मिल्कशेक एक से बढ़कर एक हैं, आप इनको ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए आपको कैसे लगे। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।